नमस्कार, एक आखरी प्रयास भी बदल सकता है आपके जिन्दगे मित्रो, मैं डॉक्टर एसार शास्त्रे आए, हम लोग जानते हैं कि आपकी एक आखरी प्रयास भी आपके जीवन की दिशा और दशा दोनों बदल सकती है बस हमें प्रयास रत रहना चाहिए और प्रयास से कभी हारना नहीं चाहिए मैं एक छोटी सी घटना आपके साथ शेर करूँगा और उस घटना से आपको अभास हो जाएगा कि आप जीवन में अंतिम प्रयास कभी मत छोड़ना कियोंकि जो अंतिम प्रयास करता है उसी का पहला प्रयास होता है मुझे एक बड़ी अच्छी घटना याद आती है एक कोई ब्रहामन भिक्षा के लिए किसी रास्ते से निकल रहा था रास्ता संक्री था और वो जंगलों के बीच से जा रहा था उस रास्ते में उसे उस जंगल के बीच में एक पत्थर मिला पत्थर बड़ा सुन्दर था उस ब्रहामन ने सोचा कि पत्थर को लेकर के मैं जाओं और इसे एक मुर्ति बनाओं मुर्तिकार को दूँआ और उससे मुर्ति बनवाओं क्योंकि पत्थर बड़ा सुन्दर है उस पत्थर को उसने लिया और उसके अहां उस गाउं में सबसे बड़ा जो मुर्तिकार था जिसका कोशो दूर तक जिसकी पहचान लोगों में थी उसके पास पहुँचाओ ब्रहामन और जाकर के बोला कि आप इस पत्थर से भगवान शिव की एक मुर्ति बना दो ताकि मैं पूया कर सकूँ करता मुर्तिकार ने पत्थर लिया और उस पत्थर पर पूरा प्रयास करने लगा तभी से पंद्रा दिन बिद गए पंद्रा दिन के बाद जब ब्रहामन वापस पहुचा मुर्तिकार के घर बड़ा निरास था मुर्दिकार उसने कहा कि ए ब्रहमन देउताए पत्थर आप लाए कहां से क्योंकि मैं इसमें तब से प्रयास कर रहा हूँ और हथाओडे पर हथाओडे मैंने चलाए लेकिन पत्थर ढूटने का नाम नहीं ले रहा है और मेरे लिए बड़ा मुश्किल है कि मैं इसे कुछ बना पाँ क्योंकि जब पत्थर ढूटेगा नहीं तो बनेगा कैसे तो मैं अक्षमा चाहूंगा ब्रहमन भी बड़ा निरास थे उन्होंने पत्थर लिया और सोचा कि जब पत्थर का कोई सदुप्योग ही नहीं है तो मैं वहीं के उन्हा रख दो जहां से मैं लाया था पत्थर लिया ब्रहमन लेके चले गए रास्ते में जा रहे थे एक सधारन सा उसी गाउँ का एक दूसरा मुर्तिकार जिसको अभी कोई नहीं जानता था लेकिन मुर्ति बनाता था उसको शौक था और ओओ करने का प्रियास करता था कि मुझे कुछ निया करना देखा ब्रहमन को प्रणाम किया महराज कहा जा रहे है ब्रहमन लेक पत्थर लाया था उसने पहला हथवड़ा मारा और पत्थर तूट दिया 99-99 हथवड़े पहले मुर्तिकार ने मारे थे और उस हथवड़े को परणे से पत्थर कम पम जोर हो चुका था एक हथवड़ा दूसरे मुर्तिकार ने मारा और पत्थर तूट दिया जीवन में लोग ऐसे ही सोचते हैं हर कोई हर कारे करता है और बोलता है कि मनें बहुत प्रयास कर लिये लेकिन मुझे कभी भी सफलता नहीं मुझे क्या पता कि तुम्हारी जो अंतिम सफलता है वही तुम्हारे प्रोग्रेस का सफलता हो जो अंतिम सफलता है वही तुमारी प्रथम सफलता बन जाए इसलिए प्रयास कभी मत छोड़ना निरंतर करते रहो करते रहो और कभी भी एक ना एक दिन उस मुर्तिकार की तरह तुम्हें सफलता मिलेगी काश वो मुर्तिकार एक खतवड़ा और मारा होता तो जो उसका पहचान था वो पहचान आज भी बना होता लेकिन एक खतवड़े से दूसरे मुर्तिकार की समाज में पहचान होता तो तुम्हारी भी पहचान अंतिम प्रयास तुम्हारा पहचान हो सकता है इसलिए अंतिम प्रयास कभी मत छोड़ना मित्रों ऐसे ही मरे य्ट्यूब चैनल को आप लाइक करिए कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट लिकिए और शेर जरूर करिए और सब्सक्राइब करिए बेल आइकन प्रेस करना मत लिए नमस्कार